तीन जनवरी 2016 Kaliachak की घटना ने देश को हिलाया था। मालदा जो फेमस रहा है आम के नाम से, मालदा का आम कहते हैं, आज वो जाली नोट के नाम से जाना जा रहा है। मालदा चावल के नाम से भी जाना जाता रहा, आज अफीम के नाम से जाना जा रहा है। तीन जनवरी के बाद मैं कहूँगा राष्ट्र मीडिया जो एक जिम्मेदारी होती है उन्होंने अपनी पूरी निभाई और वहां की जो घटना है क्यों हो रहा है उसको उजागर किया, देश के सामने लेकर आए। और उसके अंदर प्रमुखता से आप लोगों ने जैसे इदरे शरिया का क्या रोल था, सांप्रदायिकता के आधार पर लोगों को एकत्रित करना, साथ ही साथ क्या कारण थे जिसको लेके जो कालियाचक पुलिस स्टेशन है उसको जलाया गया, उसमें रिकॉर्ड्स डिस्ट्रॉय किए गए। एक सांप्रदायिक का माहौल बनाने के लिए, कम्युनल ओवरटोन रखने के लिए किस प्रकार से हिंदुओं के घरों को तोड़ा गया, उनको डराया गया, धमकाया गया। ये जितनी चीजें हुई उससे और जो मीडिया ने जो चीजों को लेकर आए उससे भारतीय जनता पार्टी के 10 प्रश्न ममता जी को जाते हैं। मैं ये 10 प्रश्न जो हैं वो कुछ टाइप करवाने के लिए दे दिया है, वो आप लोगों को मिल भी जाएंगे तो कुछ आसानी हो जाएगी, लेकिन उनको मैं आपके सामने विस्तार से रखना भी चाहता हूं। कुछ वीडियो रिकॉर्डिंग्स आई हैं चैनल्स के माध्यम से, जिसके अंदर डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस ऑफिसर जो मालदा का है वो कह रहा है कि दो दिन पहले उनके पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट, ये कैमरा के अंदर कह रहे हैं, कैमरा पर कह रहे हैं कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट आ गई थी जिसकी इस प्रकार की एक गैदरिंग, कम्युनल लाइंस की गैदरिंग मालदा के अंदर होने वाली है और उसको उन्होंने आगे अपने एडमिनिस्ट्रेटिव जो उनके सुपीरियर्स होते हैं उनको रिपोर्ट भी किया। तो प्रश्न जाता है ममता जी को कि जब आपको ये जानकारी थी, why did you ignore and why you did not send a reinforcement, because Kaliachak पे इतनी पुलिस स्ट्रेंथ नहीं होती है। नंबर टू, वहाँ के एडिशनल एसपी जो मालदा के हैं, उन्होंने भी कैमरा पे कहा है कि कुछ जगहें हैं जिसका उन्होंने ज़िक्र भी किया, कालियाचक के अलावा जैसे गोपालगंज है और अनेक जगहें हैं, जो कि पुलिस के लिए नोगो एरिया हो गया है। वो जा नहीं सकते वहाँ पर, पुलिस घबराती है। भारतीय जनता पार्टी ममता जी से पूछना चाहती है कि जब आपकी पुलिस ही घबराती है बंगाल में स्वतंत्र होके घूमने से, तो आम जनता, बंगाल की जनता के क्या, का क्या हाल होगा? और आपका तो ये कैंपेन था 2011 के पहले था कि बंगाल का जो हर नागरिक है, हर आठ करोड़ नागरिक बंगाल का है, वो स्वतंत्र घूमेगा, किसी भय के घूमेगा। तो अब आपके राज्य में ये भय क्यों है जहाँ पे पुलिस ही घबरा रही है? थर्ड क्वेश्चन, एक पुलिस अधिकारी ने कैमरा के ऊपर कहा है कि जब उनके ऊपर मॉब का अटैक हो रहा था, वो पुलिस स्टेशन के अंदर शरण लेने घुस गए थे, तो ऊपर से उनको इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे कि you can not fire at the mob. और जो उसके बाद जो वाक्य है वो खतरनाक बन जाता है उस पुलिस ऑफिसर का कि you can not fire at the mob particularly if they belong to minorities. ये ऑन रिकॉर्ड ये चीजें हैं। भारतीय जनता पार्टी ममता बनर्जी जी से पूछना चाहती हैं कि isn't this the basic violation of India secular fabric? Mamta ji इसका जवाब दीजिए, आप लोग सेकुलरिज्म की दुहाई देते हैं। फोर्थ क्वेश्चन, ममता जी, जो अभी जितने भी हम लोगों ने तीन क्वेश्चंस जो ऊपर के पूछे हैं आपसे, क्या ये सच नहीं है कि आपकी एक स्टेट पॉलिसी बनी हुई है where you think there are only 28% voters in Bengal? इसका जवाब दीजिए।
जो तीन प्रश्न जो पूछे उससे इन्फ्रेंस निकलता है। And the question is, isn't it a state policy under Mamta Banerjee, the TMC government, कि बंगाल के अंदर खाली 28% ही वोटर हैं? और कहीं आ, अगला क्वेश्चन है, कहीं ये सच नहीं तो ममता जी आपको जवाब देना चाहिए जो बाकी 72% पॉपुलेशन है बंगाल की, क्योंकि दुर्गा पूजा एक पर्व है जिसको हर बंगाली हमारा किसी धर्म का हो वो मनाता है, पूरे देश में मनाया जाता है, इसको विश्व में भी मनाया जाता है, विश्व भर में मनाया जाता है। कि क्या कारण था कि आपने ऑफिशियली दुर्गा विसर्जन जिस दिन होना था उसकी तारीख 3 दिन आगे कर दी, क्योंकि अगले दिन मुहर्रम था। ये भारतीय जनता पार्टी नहीं, ये आपका खुद के सरकार का निर्णय था। ये किस बेसिस पे ये आपने निर्णय लिया, इसका जवाब हम मांगना चाहते हैं और वो आपकी स्टेट पॉलिसी के ऊपर रिफ्लेक्ट भी करता है। You can not hide behind that we want to maintain communal harmony and therefore this decision was taken. It is the duty of the state to protect each religion, each faith, each festival of each community. Next question, जो छठा क्वेश्चन है हमारा, कि ये क्या कारण है कि हम कहीं खागड़ागढ़ से शुरू करते हैं, जो बर्दवान में एक बम ब्लास्ट हुआ था पिछले साल 2014 में हुआ था, उसके बाद हम कहीं बीरभूम चले जाएँ जहां पे बम विस्फोट होते हैं, चाहे हम मालदा चले जाएं, चाहे वो फेक करेंसी का मामला हो, बॉम्ब मेकिंग का मामला हो, चाहे वो महिलाओं के ऊपर उत्पीड़न का हो, विमेन अब्यूज का हो, वहां पर टीएमसी का वर्कर या सपोर्टर ही पाया जाता है इन इंसिडेंट्स के अंदर। ममता जी, आपको जवाब देना चाहिए कि ये आपका, आपके पार्टी के अंदर कार्यकर्ता निर्माण का ये कौन सा कार्यक्रम है? We wish to know about it. Seventh question, ये सच है कि मोदी जी की जब से सरकार आई है, अफीम की खेती जो चल रही है, जो फेक करेंसी का जो रैकेट चल रहा है, उसको ध्वस्त करने के लिए डायरेक्टर जनरल जो एनआईए के हैं, पिछले नवंबर दिसंबर 2015 में आपके गृह सचिव के साथ बैठकर एक पूरी प्लान करा था कि बस्ट मालदा रैकेट, ये निर्णय हुआ था, सब चीज डिस्कस हुई थी। तो आपके एडमिनिस्ट्रेशन में कौन मीर जाफर है जिसने ये लीक किया और 3 जनवरी 2016 को जो रिकॉर्ड्स है कालियाचक में डिस्ट्रॉयड हो गए? वो मीर जाफर जो है उसका आपको पता है तो उसका खुलासा करिए, ना तो आपके इन्वेस्टिगेशन क्या कर रही है। टीएमसी के लोग बार-बार जवाब देते हैं कि पुराना चला आ रहा है, मालदा के अंदर फेक करेंसी का रैकेट चलता है। तो प्रश्न जाता है कि एनआईए की रिपोर्ट है कि 90% of fake currency enters into India from Malda. तो ममता जी ये बताइए कि आपने 5 साल होते आए हैं, आप सीपीएम के ज़माने में जो चल रहा था वो आज तक चला आ रहा है, आपने इसको रोका क्यों नहीं? और 90% कहीं मालदा से आता है तो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स या बॉर्डर स्टेट्स बांग्लादेश के साथ अनेक हैं, वहां से क्यों नहीं एंटर करता? Why only from Malda 90% comes through? Ninth, Mamta ji, you did not allow our MP's delegation to visit Malda Kaliachak. जो आपने कारण बोला था वो कारण था कि भारतीय जनता पार्टी वहां पे सांप्रदायिकता फैलाएगी और उसके आड़ में आपने हमें इजाजत नहीं दी थी, हम नहीं गए थे। अब आप बताइए कि आज कालियाचक के अंदर बॉम्ब सुबह सुबह से शुरू हुआ है, फेंके जा रहे हैं। टीएमसी के दो ग्रुपों के बीच में लड़ाई की जो बातें सुन रहे हैं उसमें एक व्यक्ति की मौत भी हो गई और वो व्यक्ति आप ही का वर्कर है, टीएमसी का। Will you please answer? BJP is not there, you have not allowed us to go. Why it is happening? Why even today Kaliachak is tense? Lastly, नवंबर 2015, और ये नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड है, तीन आईएसआई के लोग पकड़े गए थे। वो जो तीन लोग पकड़े गए थे उसमें एक अशफाक अंसारी है, कलकत्ता में पकड़े गए थे। उनके उसके पिताजी और उसके, अब इंग्लिश में अंकल कह दूँगा क्योंकि मुझे नहीं पता वो चाचा था कि मामा था, मगर उसके एक अंकल भी पकड़े गए। और उनमें से जो अशफाक है वो आपके टीएमसी उस डिस्ट्रिक्ट का यूथ लीडर है। आपकी इंटेलिजेंस क्या करती है, आपकी पुलिस क्या करती है, और क्या ये एक और उदाहरण नहीं है कि आपकी पार्टी के अंदर जो कार्यकर्ताओं की भर्ती और उनको पोजीशंस जो दी जा रही है वो नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। These are our 10 questions to TMC and I hope they will answer. आपको ये 10 जो प्रश्न है वो लिखित में भी दे दी जाएँगे, आपको उसमें सहूलियत मिलेगी। If there are any other questions then you are welcome and I'll try to answer.
Sir यहाँ से जो टीम भेजने की बात थी मालदा वाली घटना को या जिस प्रकार की घटनाएँ हुआ करती, क्या यहाँ से कोई टीम भेजने की बात?
हम लोग ने आपकी जानकारी दे देता हूँ, ये अच्छा प्रश्न है क्योंकि बार-बार कुछ पेपरों में भी छपा, कहीं न्यूज़ में भी चला कि भारतीय जनता पार्टी का जो डेलीगेशन है गृह मंत्री जी से भी मिला था, उसके बाद क्या कार्रवाई हुई। कार्रवाई जो हुई है उसका थोड़ी जानकारी जो मेरे पास है मैं आपको दे देता हूं। ये 3 जनवरी 2016 की घटना है। उसके बाद हम लोग मिले थे। गृह मंत्रालय के नीचे एनआईए आता है, जो एक कार्रवाई चली रही थी, फेक करेंसी का एक मॉड्यूल था जिसको बस्ट करने की बात, जिसका मैंने जिक्र भी और प्रश्न भी उठाया है। एनआईए ने अभी हाल के अंदर, मेरे को डेट एग्जैक्ट नहीं है मगर 9-10 जनवरी के आसपास 8 लाख रुपए की फेक करेंसी पकड़ी मालदा में एंटर करते हुए। 19 बांग्लादेशी इनफिल्ट्रेटर्स, मैं रिफ्यूजीज नहीं यूज कर रहा हूं वर्ड, इनफिल्ट्रेटर्स जो घुसपैठी है वो घुस रहे थे, उनको अरेस्ट किया। वो क्या करने जा रहे थे वो एक अलग नेशनल सिक्योरिटी अगेन वहां पे इन्वॉल्व हो जाती है, उसका कॉम्प्रोमाइज हो रहा था। बीएसएफ का हमेशा दबाव रहता है क्योंकि state administration, land is a state subject. जो अफीम की जो खेती होती है तीन जनवरी से मैं कहूँ, मगर एक्चुअल कहें तो आठ जनवरी ऑनवर्ड्स, जो अभी मेरे को 22 जनवरी तक की जो मेरी जानकारी मुझे मिली है, 2000 बीघा जो पॉपी कल्टीवेशन है मालदा के अंदर, उसके अंदर जो कुछ जगहें हैं वहाँ पे 2000 बीघा डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, जिसमें बीएसएफ का बड़ा हाथ है, उसके ऊपर प्रेशर रहा सरकार का, एनआईए का और साथ-साथ फिर एक्साइज डिपार्टमेंट का, तो वो डिस्ट्रॉय किया गया है। इस तरह से ये सब जो कार्रवाई हैं ये केंद्र सरकार की तरफ से चल रही हैं और बाकी जो लॉ एंड ऑर्डर और जिस तरह से वोट बैंक की राजनीति है वो राज्य सरकार के ऊपर है। मैं समय-समय पर जो सूचना होती है वो हम लोग केंद्र सरकार दे रही है और कार्रवाई कर रही है। Yeah.
Sir, India Today uh, has done a specific report from ground zero in Malda, exposing the how the fake currency, uh, you know, this racket is being operated and how opium is being grown out there. So how do you re- react to this report? What action you propose?
Well, uh, what uh, your channel has shown is an eye-opener. And uh, it certainly shows that uh, acres, not acres, but hectares of land is being cultivated for poppy and opium, and they are being converted into drugs and they are being traded to Bangladesh at a high price. Certainly, there is an activity which is going in front of the Kaliachak police station, where the police have also admitted on your channel, saying that we are scared, we cannot take action. And at the same time, if you give 5,000 rupees, 8,000 rupees of fake currency is given to you, Indian rupees. So this is the kind of things which is happening. It is really scary. It does compromise national security. But vote bank politics cannot override over national security. जी
ये इस घटना के बाद केंद्र ने राज्य सरकार से रिपोर्ट मांगी तो कुछ जानकारी आई
जो ज, मैं कह नहीं सकता, मगर
बाद में होम मिनिस्टर भी स्वयं वहाँ पर
हम होम मिनिस्टर साहब ने तो गए थे, मैंने आपको जिक्र बताया कि क्या क्या एक्टिविटीज चल रही है जो गृह मंत्रालय कर सकता है, एनआईए कर सकता है, बीएसएफ, यही एजेंसीज हैं जो कर रही हैं। मगर मैं अभी हाल में क्या है मैं नहीं कह सकता, मगर जहाँ तक कि मेरी जानकारी है, राज्य सरकार ने रिपोर्ट सबमिट नहीं की है और जो करनी चाहिए थी उनको।
गवर्नमेंट टू
वो कर रहा है, जब मांगी है रिपोर्ट तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट ही मांगी जाती है,
Sir, yesterday,
मगर राज्य सरकार ने जवाब नहीं दिया। जो डीजी एनआईए जाके मॉड्यूल की बात कर रहे हैं और प्लान कर रहे हैं राज्य सरकार से, तो केंद्र सरकार ही प्लानिंग कर रही है, मगर उसके अंदर मीर जाफर कोई पैदा हो जाए एडमिनिस्ट्रेशन में और डिस्क्लोज कर दे जिससे वो रिकॉर्ड्स जल जाएं, जो कि अब भारतीय जनता पार्टी का आरोप नहीं है, ये तो अब मीडिया के चैनल, चाहे मैं उसमें अनेक चैनल गए हैं वहाँ पे, जी से लेके India TV, India Today, Aaj Tak, NDTV, Times Now, News X, में जितने भी हैं सभी चैनल्स ने अब दिखा चुके हैं कि क्या हुआ है वहाँ पे।
sir, yesterday your party announced CM candidate in Assam. West Bengal is also going to the polls. So, can you expect a similar?
Well, I can't really answer on it, but, uh, so far no decision has been taken.
So there's a there's the issue of Jamuria rape also, which your party has been uh, speaking about the fact that uh, Babul Supriyo wasn't allowed when he wanted to go there. He's again there raising the issue today in Kolkata.
It's an important issue because this happened, uh, 2 days back. In fact, I was there in Durgapur with Smriti Irani, and when we landed, we came to know, along with Babul, we were there, we came to know that, uh, a 10th standard girl, uh, was raped by certain, uh, I shouldn't be using that word, but sir, there were certain people, uh, who tend to become the vote bank of Mamta Banerjee. And, uh, the police hushed hushed it, and the body was burned and thrown into a well. And then when, uh, BJP people, our, uh, former Jila Adhyaksh, District President Santosh Singh came to know about it, he went to the place, but unfortunately swords were taken out by those who were accused, and his, uh, head was split also, and he was rushed to the hospital. So o-, obviously, being a local MP, Babul Supriyo went there, but he wasn't allowed. But there is a serious, uh, problem of lawlessness and women abuse which is happening in West Bengal under a lady chief minister.